बता रहे हैं कि जो बाबा हैं विश्वहरी, उनके बावन रूप हैं, वो तमाम तरह की चमत्कारिक सिद्धियां जो है उनके पास हैं। सर, नाम नाम क्या है आपका?
मेरा नाम गेंदा लाल है, मैं इसी गांव का रहने वाला हूँ।
आप कह रहे हैं कि बाबा जी की यात्रा जो सूरजपाल से बाबा तक की यात्रा कैसी, आप क्योंकि यहाँ के रहने वाले हैं तो आपको पूरी जानकारी उनके बचपन से लेकर लास्ट तक।
जी हाँ, मुझे बचपन की जानकारी थी। मुझे एक मतलब ऐसी मर्ज थी जिससे मैं बाबा जी के पास आगरा गया था और वहाँ आगरा जाने से मेरी मर्ज कट गई, तो मैंने बाबा जी का सत्संग यहाँ पर रखा, जहाँ मैं ही बाबा जी को यहाँ ला लेके आया, जहाँ झोपड़ी बनाई और झोपड़ी आने सत्संग स्टार्टिंग किया, जहाँ हज़ारों लोगों की भीड़ इकट्ठी होने लगी। आगरा के प्रोफेसर साहब थे, उनके लड़के को एक को मतलब कोढ़ पैदा था, उन्होंने उस लड़के को चार दिन तक यहीं रखा गया। उस कोढ़ को हमने नहलाया, बाबा जी ने आदेश दिया इसको नहलाओ, तो हमने जो बाबा जी ने आदेश दिया हमने नहलाया उनको, उनका कोढ़ ख़त्म हो गया। उन्होंने पल्ली आश्रम की टीन दान में दी। प्रोफेसर हैं, उनका नाम मैं भूल चुका हूँ, जो आगरा के हैं। उसके बाद में कई घटनाएं ऐसी मतलब नहीं हुई, आज दिन तक सत्संग हर जगह हुआ, पटिया कासगंज हुआ, पटियाली भी हुआ, फर्रुखाबाद हुआ, कायमगंज हुआ, सोरों भी हुआ, किसी में कोई किसी की चैन तक नहीं टूटी।
अच्छा, आप कह रहे हैं कि बाबा जी चमत्कार है, बावन रुपए क्या है, वो क्या कहानी है?
उनके पास कलाएं हैं बावन, बावन कलाओं में विराजमान होते हैं, तब उनके पास कोई कला देख नहीं पाता है। और मैंने मालिश भी की है बाबा जी की, शरीर की, और मैंने सारी कलाएं बावन कलाएं देखी हैं, कभी कृष्ण के रूप में, कभी शिव जी के रूप में, कभी हनुमान के रूप में, कभी राम के रूप में, और मैंने कहीं साईं बाबा के रूप में, कहीं निराकार के रूप में मैंने साक्षात मैंने दर्शन किए हैं। मैं जानता हूँ मेरे लिए मेरे परमात्मा हैं।
तो बिल्कुल यहाँ उनका बचपन बीता होगा क्योंकि ये गांव है उनका, तो आ, का पुलिस को लेकर के कोई कहानी, पुलिस में पहले भर्ती उसके बाद बाबा बने, वो वो क्या वजह रही?
ऐसा था सर, जो 16 साल या 18 साल के बाद में पुलिस में भर्ती हो गए अलीगढ़ जाके, वहाँ से अलीगढ़ की ज्वाइन करने के बाद में इनको इस्तीफा देना पड़ा और सीबीआई इंस्पेक्टर बन गई, सीबीआई में आ गई, आगरा पहुँच गए। उसके बाद सीबीआई इंस्पेक्टर बन गई और सीबीआई इंस्पेक्टर बनने के बाद में इन्होंने ज़्यादा ही सत्संग के माध्यम से जब सत्यता की सत्य उन पर मार पड़ी तो उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया और उन्होंने सत्संग कर, स्टार्टिंग कर दिया, इस्तीफा दे दिया नौकरी को।
कल घटना हुई उसको लेकर के क्या बोलना चाहेंगे? करीब डेढ़ सौ लोगों की मौत हुई है।
सर ये तो कुदरत की देन है, जहाँ जिसकी बदी है वैसे ही मौत होनी है, चाहे सात तारे बंद हो, मौत होगी तो होगी। जब काल आता है तो सात तारे भी टूट जाते हैं अपने आप।
इतने लोगों की मौत का जिम्मेदार किसे मानते हैं?
अब इसे आप तो ये तो कह नहीं सकते हैं, बाबा जी तो जब जनता ही जिम्मेदार बननी चाहिए, क्योंकि जनता मानती नहीं। बाबा जी कहते हैं मैं किसी को बुलाता नहीं हूँ, मैं भीड़ को इकट्ठा नहीं करना चाहता हूँ, क्यों आती है मेरे पास? लेकिन फिर भी जनता उनके चरणों को छूती है। क्यों छूती है? कि उनके छूने से मैं उद्धार हो जाते हैं, इसलिए जनता नहीं मानती, जनता खुद अपने आप गिरी है।
किसी का कोई दोष नहीं है।
अच्छा, यहाँ जो भोले बाबा जी उनका ज़मीन कितनी क्या है, ज़मीन जायदाद कैसे है, कितने भाई परिवार कैसे रहता है?
जी भाई, तीन भाई थे बाबा जी, लेकिन भाइयों से कोई संबंध नहीं रहा। सोलह साल के होने के बाद भाइयों को त्याग दिया उन्होंने, और न भाई को कोई संपत्ति दी है, न माँ के स्वर्गवास में आए हैं कभी, न पिता के स्वर्गवास में आए हैं कभी, किसी का कोई गांव बस्ती किसी के साथ में कुछ नहीं आए, उन्होंने सारा त्याग दिया है। और संपत्ति भी उनके पास बाप की, अपने खुद के बाप की लगभग चौदह तेरह बीघा है, पंद्रह बीघा लगभग है, और पंद्रह बीघा का ही खाते हैं अन्न। जहाँ भी जाएं, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे भोपाल हो, कहीं भी जाते यहीं से जल जाता है और यहीं से अन्न जाता है, तभी खाते हैं, मतलब निवाला किसी के जहाँ नहीं खाते हैं,
अच्छा, कहीं पे अगर वो संत सत्संग करने जा रहे हैं तो वहाँ वो कोई खाना दे रहा है, वहाँ का खाना नहीं खाते?
कुछ नहीं खाते किसी का। जब खिलाते हैं हमको तो वो क्या खाएंगे, जो सबको देते हैं। हमारे गंगा जी में बाढ़ आई थी सन 2008 की नौ की बात है, लगभग 400 कुंटल गेहूं, 500 कुंटल गेहूं गंगा पे, और 300 कुंटल चीनी, और 200-300 कुंटल चावल, और 500 लगभग टीन डालडा के गंगा जी पे डीएम के द्वारा और तहसीलदार पटियाली के लेकर के कानून के माध्यम से उन्होंने बंटवाए थे गंगा पर। अगर वो धन और दौलत चाहते तो क्यों दान कर देते अपनी कोठियाँ।
क्या क्या नाम क्या आपका?
मेरा नाम गेंदालाल है। और एक बात और कहना चाहता हूँ, आगरा में जिस जगह रहते थे वो आज भी पचास लाख की कोठी है, वो सत्संग के नाम से सौंप दी उन्होंने, सत्संग के माध्यम से सौंप दी उन्होंने, उन्होंने नहीं बेचा। अगर बेचना चाहते अपने पास तो सोने से जड़ी होती है लंका।